Hello Friends, आज के इस वीडियो में हम समझेंगे कि java में comments होते क्या हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में और समझते हैं comments के बारे में। तो बेसिकली होता क्या है, जब भी हम कोई प्रोग्राम बनाते हैं और प्रोग्राम के अंदर कुछ ना कुछ कोड लिखते हैं, तो अगर हम चाहें कि कल के दिन कोई दूसरा प्रोग्रामर या कोई दूसरा इंसान हमारे कोड को देखे और समझने की कोशिश करे हमारे प्रोग्राम को, तो हम उस प्रोग्राम के अंदर प्रोग्राम के अंदर ही कोड में ही comments लिख सकते हैं। मतलब कि comments में अपनी भाषा में, अपनी लैंग्वेज में, यानी कि इंग्लिश में हम वो लिख सकते हैं कि हमने किस चीज़ के लिए कोड लिखा है और ये कैसे कैसे वर्क करेगा। तो उससे होगा क्या, कल के दिन कोई दूसरा इंसान या कोई दूसरा प्रोग्रामर हमारे कोड को देखेगा और समझने की कोशिश करेगा तो वो बहुत ही आसानी से समझ पाएगा। तो comments बेसिकली कोड को समझने के लिए यूज होते हैं। और होता क्या है, जो भी हम comments लिखते हैं, यानी कि जो भी हम comments में लिखते हैं प्रोग्राम के अंदर, और जब भी हम प्रोग्राम को कंपाइल करते हैं तो कंपाइलर जो कमेंट में लिखी हुई चीज़ें होती हैं उनको इग्नोर कर देता है, यानी कि उनको कंपाइल नहीं करता, क्योंकि वो कोड का पार्ट नहीं होते हैं। वो तो हमने कोड को समझने के लिए लिखा होता है comments में कि कोड को कोई समझे तो उस comments की मदद से समझ पाए, वो हमारे लिए है ना कि प्रोग्राम के लिए। तो कंपाइलर क्या करता है, comments को हमेशा इग्नोर कर देता है, comments को कंपाइल नहीं करता है। तो प्रोग्राम में कमेंट से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, जो भी हम लॉजिक लिखते हैं वो अलग चीज़ है और comments जो होते हैं वो हमारे खुद के लिए हैं, उसका हमारे प्रोग्राम के लॉजिक से कोई लेना देना नहीं होता है। तो comments can be used to explain java code and to make it more readable. मतलब कि java के कोड को समझने के लिए कोई भी समझ सके कोड को, हम comments का यूज करते हैं ताकि जो कोड है वो मोर रीडेबल बन सके। अब यहाँ पे दो तरीके से कमेंट कर सकते हैं हम अपने प्रोग्राम में java में। एक तो होता है सिंगल लाइन comments और दूसरा होता है मल्टी लाइन comments. अगर हमें एक ही लाइन में कमेंट लिखना है तो हम क्या करेंगे, डबल स्लैश का यूज करेंगे और उसके बाद जो भी लिखेंगे एक ही लाइन में उसको कंपाइलर इग्नोर कर देगा, वो कहलाएगा सिंगल लाइन कमेंट। मतलब कि इस लाइन को कंपाइलर इग्नोर कर देगा, कंपाइल करेगा ही नहीं जब हम इस प्रोग्राम को कंपाइल करेंगे। इसके बाद जो मल्टी लाइन कमेंट है उसको कुछ इस तरीके से करना है, स्लैश स्टार और फिर उसके बाद मल्टीपल लाइन हम कमेंट में लिख सकते हैं और फिर उसको क्लोज करना है स्टार और स्लैश से। तो ये क्या है, ये मल्टी लाइन कमेंट कहलाएगा। इसमें हम मल्टीपल लाइन लिख सकते हैं comments में। तो ये दो तरीके हैं java में कमेंट लिखने के। java के प्रोग्राम में हम कोड को समझने या समझाने के लिए कमेंट लिख सकते हैं और ये जो कमेंट होते हैं इनको कंपाइलर इग्नोर कर देता है, ये प्रोग्राम के लॉजिक का पार्ट नहीं होते हैं। तो उम्मीद है कि आज के इस वीडियो से आपको इतना समझ में आ गया होगा कि comments होते क्या हैं और ये कितने टाइप्स के होते हैं। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।